हिंदु धर में तुल्सी के पौधे का विशेश महत्व बताया गया है। ऐसा माना जाता है कि जुस घर में तुल्सी का पौधा लगा होता है उसमें कभी भी धन की कमी नहीं होती है और खुछ हाली बनी रहती है। घर में सुकसमरिद्धी का प्रतीक मानी जाती है। लेकिन जब बात वास्तु से जुड़ी हो तो तुल्सी के पौधे के लिए घर में कुछ विशेश स्थान है। और ऐसा माना जाता है कि यदि इस पवित्र पौधे को सही दिशा और स्थान पर ना लगाया जाए तो घर में समस्य आ सकती है। आए जानते हैं घर के किन विशेश जगहों पर आपको तुल्सी का पौधा नहीं रखना चाहिए। सबसे पहरे जान लें कि घर की छट पर भूल कर भी ना रखी तुल्सी का पौधा। जी हां तुल्सी का पौधा वास्तु के अंसार कभी भी घर की छट पर नहीं रखना चाहिए। ऐसा माना जाता है कि इस पवित्र पौधे को छट में रखने से सकारत्मक उर्जात दूर होने लगती है। खासतोर पर जन लोगों की कुंडली में बुद्ध की इस्तिती कमजोर है वो भूल कर भी ऐसा ना करे। वास्तु की माने तो छट पर र तुल्सी नहीं रखनी चाहिए। घर में तुल्सी का पौधा हमेशा खुले स्थान पर लगाने की सलहा दी चाहती है। भूल कर भी इस पौधे को अंधेरे वाली जगह पर ना लगाए। ऐसी जगह लगाया गया तुल्सी का पौधा आर्थिक हानी का कारण बनता है। यहां वास्तु के अंसार तुलसी का पौधा घर के मंदिर के आसपास लगाने से घर में सम्रिध ही आती है लेकिन कभी भी पौधा भगवान शेव और गणपती जी की तस्वीर के आसपास न रखें ऐसा करने से श्रफ जी नाराज हो सकते हैं और आपको बड़ा नुकसान हो स करता है वास्तु शास्त्र बताता है कि दक्षन दिशा में कभी भी तुलसी का पौधा नहीं रखना चाहिए ऐसी मानता है कि दक्षन दिशा में पित्रों की दिशा होती है इसलिए कभी भी तुलसी का पौधा इस दिशा में ना रखें तुलसी के लिए सर्वोत्तम दिशा उत्तर पूर्व है यानि घर का इशान कोन सबसे अच्छा माना गया है बेस्मेंट में भूल कर भी ना रखें तुलसी जी हां कहा जाता है कि कभी भी तुलसी का पौधा आपको घर के बेस्मेंट वाली जगह पर नहीं रखना चाहिए और सबसे मुख्य बात है कि तुलसी को कभी भी जमीन नहीं लगाना चाहिए इसे हमेशा गमले में ही लगाएं और गमले को किसी स्टेंड पर रख दें